बुधिपुर ग्राम सभा का मंडल स्तरीय टीम द्वारा किया गया निरीक्षण विकास खंड रेहरा बाजार, तहसील उतरौला, जनपद बलरामपुर के ग्राम सभा बूधीपुर में शिकायतकर्ता सुनील सिंह के द्वारा लोकायुक्त को भेजे गए शिकायती पत्र के क्रम में आज दिनांक 23 सितंबर 2020 को लोकायुक्त द्वारा गठित मंडल स्तरीय टीम का गठन किया गया, जिसमें मुख्य विकास अधिकारी गोंडा शशांक त्रिपाठी की अगुवाई में एक टीम का गठन किया गया। जिसमें राकेश कुमार सिंह पर जिला अधिकारी गोंडा व देवेंद्र मणि प्रांतीय लोक निर्माण विभाग गोंडा शामिल है। ग्राम सभा बूधीपुर में शिकायतकर्ता सुशील सिंह द्वारा 14 बिंदुओं पर लोकायुक्त देवीपाटन मंडल को शिकायती पत्र भेजकर किया गया था, जिसके क्रम में मंडल स्तरीय टीम द्वारा बूधीपुर पहुंचकर स्थलीय व अभिलेखों का जांच किया गया और उसका सत्यापन किया गया। मुख्य विकास अधिकारी शशांक त्रिपाठी ने बताया कि ग्राम सभा बूधीपुर निवासी सुनील सिंह ने ग्राम सभा में हुए विकास कार्यों की जांच को लेकर एक पत्र लोकायुक्त देवीपाटन मंडल को भेजा था, जिसके लिए मंडल स्तरीय एक टीम का गठन किया गया है और आज हम लोग उसी की जाँच के लिए आए हैं। हमने यहाँ पर स्थलीय व अभिलेखों का जाँच किया है, जिसमें अभिलेखों का सत्यापन किया गया है और स्थलीय जाँच की रिपोर्ट लोकायुक्त देवीपाटन मंडल को सौंपा जाएगा, जिसमें जाँच रिपोर्ट के आधार पर जो भी उचित होगा कार्रवाई किया जाएगा। वहीं जब इस संबंध में शिकायतकर्ता सुनील सिंह से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि ग्राम सभा में हुए विकास कार्यों की जांच के लिए शिकायत किया था, जिसमें आज गठित टीम द्वारा स्थलीय व अभिलेखों का सत्यापन किया गया। मैं जांच टीम से संतुष्ट हूं, लेकिन जब जांच रिपोर्ट आएगी तब देखा जाएगा कि रिपोर्ट कैसा है। उन्होंने बताया कि इससे पहले भी जिला स्तरीय टीम द्वारा जांच किया गया था, जिससे मैं संतुष्ट नहीं था, इसलिए मैंने पुनः जांच के लिए लोकायुक्त देवीपाटन मंडल को एक पत्र भेजा था। अब देखना है कि जांच टीम द्वारा किस प्रकार का रिपोर्ट जांच अधिकारियों द्वारा लगाया जाता है। वहीं इस संबंध में ग्राम प्रधान धर्म प्रकाश चौहान ने बताया कि लोकायुक्त देवीपाटन मंडल द्वारा गठित टीम ने मेरे द्वारा कराए गए विकास कार्यों का स्थलीय जांच किया गया तथा अभिलेखों का भी सत्यापन किया गया। Bureau chief Balrampur Basant Ram Maurya, power of Janadhikar.
लोकायुक्त द्वारा टीम गठित की गई टीम के द्वारा आपको अगुवा बनाया गया उसका। तो किन किन बिंदुओं पे आपने जांच किया? किन किन बिंदुओं पे शिकायत थी? उस पर क्या कमियां हुई? उस पर क्या कार्रवाई?
माननीय लोकायुक्त महोदय के माध्यम से जो शिकायत प्राप्त हुई थी, उनके माध्यम से जो जांच हमको प्राप्त हुई थी, उसमें चौदह बिंदु थे। सभी चौदह बिंदुओं पर विचार मंथन अच्छी तरह से किया गया और अभिलेखीय और स्थलीय दोनों तरह की जांच गांव में रहकर की गई है। यहाँ पर जो स्टाफ था इसका हमको सपोर्ट मिला है और सभी बिंदुओं की जो जांच है वो हमारे पास आ गई है, कई अभिलेख भी आ गए हैं। तो इन पर प्रॉपर हम लोग एक रिपोर्ट बनाकर मंडलायुक्त महोदय को प्रस्तुत करेंगे।